Hey guys welcome back to my new gameplay video of Minecraft. ये मेरी minecraft सीरीज़ की सेकंड वीडियो है। इससे पहले यार मैंने स्ट्रीम की थी तो वो मुझे ज़्यादा खास नहीं लगी, मतलब उसमें मैं बोल तो रहा था कि स्ट्रीम करना इज़ बेस्ट. फिर यार मुझे लगा कि जब तक तुम अगर बिल्ट ना हो जाओ ढंग से तो स्ट्रीम करने का कोई फ़ायदा नहीं है। पहले एक बार ढंग से मतलब कि वेपन वेपन जो भी है बिल्ट होने के लिए सब कुछ समझ रहे हो ना आप बिल्ड, तो मतलब कि मुझे लगता है कि पहले मैं बिल्ड कर लूँ अपने को थोड़ा सा, जैसे कि मेरे पास कभी कोई हथियार की कोई कमी ना हो, मतलब बोले तो वेपन्स वगैरह। तो इसलिए मैं वैसे अब लाइव स्ट्रीम नहीं कर रहा हूँ कुछ टाइम तक, जब तक मेरे को लगे ना कि मैं अब ठीक लाइन में आ चुका हूँ। तो स्टार्ट करते हैं गाइस आज की वीडियो। सबसे पहले तो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि देखो यार मैंने आयरन फार्म बना लिया जैसे तैसे करके। मैं दिखाता हूँ इसकी लुक पास जाके। ये कुछ विलेज है, विलेज काफ़ी बढ़िया है यार। बाकी ये मेरा आयरन फार्म है, ये चेस्ट है, ये ऊपर से आता है, ऊपर से ये हॉपर्स के थ्रू इस चेस्ट में आता है। तो ये देखो गाइस, अभी देखो एक आयरन गोलम ऊपर जल रहा होगा, तो अभी देखना, वेट करते हैं गाइस। पर ये आ क्यों नहीं रहा है, बात ये है। ओ my God, oh my God, ओ हो हो हो, मेरे पीछे एकदम ज़ॉम्बी पड़ चुका है, एकदम भयंकर छोटा बच्चा। एंड मैं किसके घर में छुपूँ, किसके घर में छुपूँ, अपना घर कहाँ है मेरा? ओ my God, मैं तो भूल ही गया, रात हो गई थी। हाँ अब ठीक है। वैसे मैंने आयरन फार्म बना तो लिया, पर मैंने उससे अभी कोई वो बनाया नहीं, वेपन वगैरह। गुड मॉर्निंग गाइस, तो नेक्स्ट डे हो चुका है एंड वो शायद बाहर पे ही खड़ा है। अबे आजा, कहाँ है तू? आज तुझे तीर ही तीर से मारूंगा। मर गया साला। ऑलराइट गाइस, अब चलते हैं वहाँ पे। क्रीपर, क्रीपर, अभी मैं कुछ नहीं बोलूँगा, अभी जितना इन इनको मारना है मारने दो, कोई दिक्कत नहीं। तो गाइस देख लो, पहले अभी आ, कितने थे, सिक्सटी थे, तो अब हो चुके हैं सिक्स, फोर प्लस फाइव कितना होता है, नाइन। नाइन आयरन मुझे मिल चुके हैं जो कि ऊपर से आ रहे हैं। वहाँ आयरन गोलम है, मेरे को दिखाता हूँ, शायद दूर से दिख जाए। ऑलराइट गाइस, तो आप वहाँ पे देख सकते हो यार कि हाँ यहाँ ऊपर आयरन गोलम आता है और उसके नीचे ना वो लावा बिछा रखा है मैंने। और ये कहाँ से आ रही है आवाज़? नीचे लावा है जिससे कि वो जल के सीधा हॉपर के थ्रू नीचे आ जाता है आयरन बन के। तो ये लॉजिक है। तो अब मुझे बनाने हैं वेपन्स, तो फटाफट से वहीं पास चलते हैं आयरन फार्म के। ऑलराइट गाइस, तो अभी मैं ये सिक्सटी फोर तो नहीं लूँगा, इतने से अपना काम हो जाएगा। वैसे क्राफ्टिंग टेबल है मेरे पास, तो क्राफ्टिंग टेबल से ही करते हैं। ये भी शायद क्राफ्टिंग टेबल, एंड इसमें मेरे को सबसे बनानी है पैंट, फिर बनाना है मुझे शूज़। ओके अबे, एंड मुझे बनाने हैं शूज़, हो गया। हेलमेट भी बनाना है, हेलमेट बना लेता हूँ। एंड क्या बन गया, चेस्ट सब हो गई? नहीं, अभी एक चीज़ बची है मेरे पास, इतनी ही है। चेस्ट प्लेट कहाँ है? ये रही। इसके लिए हमें चाहिए एट, तो हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, अपने पास कमी नहीं है, होगी अब आयरन की।
तो ऑलराइट गाइस तो अब ऐसे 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 ऐसे। तो हमारे पास चेस्ट प्लेट भी बन चुकी है एंड अब इसे टाइम आ चुका है इसे पहनने का। ये पहना शूज़ पहने एंड पैंट बस। अभी हेलमेट नहीं पहनूँगा क्योंकि ठीक है यार अभी, अब और मुझे बनाने हैं वेपन इसे यहाँ रख देता हूँ एंड अब प्लैंक्स मेरे पास, मुझे वुड इकट्ठा करनी पड़ेगी अभी बहुत सारी। हाँ नहीं नहीं, हो सकता है, हो सकता है, मेरे पास स्टिक है ना। तो गाइस मुझे लगता है मेरे को एक शॉर्ट बना देनी चाहिए शॉर्ट शॉर्ट की कोई बेइज्जती नहीं करेगा, बाकी ये ग्लासेस हैं जो बच गए रिमेनिंग थे। बाकी यार ये निकालो यार यहाँ से, फालतू का सामान बहुत है। एंड आई थिंक मैं पूरा प्रिपेयर हूँ। अब मुझे तोड़ के लाना है वुडन प्लैंक्स सबसे पहले मैं ये आयरन यहाँ छोड़ देता हूँ सेव आयरन एंड गाइस मुझे ना अभी एक अपना, जैसे कि वो मेरा घर है कहाँ से होते हैं? ये इसके पीछे वाला, ये टेम्प्रेरी घर है। मुझे एक अपने लिए घर भी बनाना है इसमें। तो गाइस पहले तो मैं वुडन प्लैंक्स तोड़ लेता हूँ। यही देखा है। ऑलराइट गाइस तो मैंने शायद ठीक ठाक वुड इकट्ठा कर लिया, देख सकते हो आप। ओक लॉग है मेरे पास अभी तो इसको प्लैंक में कन्वर्ट करूँगा तो ज़्यादा बनी जाएँगे ऑब्वियसली बात है। बाकी अब चलते हैं अपने विलेज की तरफ। यार ये जो विलेज मुझे मिला है ना, मतलब कि इसका एरिया इतना बड़ा है कि यार यहाँ पे बहुत अच्छा डेवलपमेंट हो सकता है। बाकी यार मुझे ध्यान रखना पड़ेगा कि मुझे जितनी ये चीज़ें मिले मुझे इनको भी कलेक्ट करते जाना है, क्योंकि मेरे पास कमी नहीं होनी चाहिए किसी चीज़ की। फटाफट से खाना खा लेता हूँ यार, मेरी हेल्थ बहुत कम है। ऑलराइट तो हेल्थ भी फुल हो जाएगी अब मेरी। एंड मुझे इन्हें कन्वर्ट करना है वो प्लैंक्स में। ऑलराइट सिक्सटी प्लैंक्स मिल गए मुझे और मुझे करना था। ऑलराइट गाइस तो अब मुझे बनानी है शील्ड। शील्ड के शील्ड के लिए चाहिए आयरन पीस। आयरन पीस तो मैं वहीं भूल आया। मुझे ऐसा करना चाहिए यार, ये हॉपर के ना अपने घर पे कनेक्शन बना देना चाहिए कि मैं वैसे कर सकता हूँ आने वाले टाइम में। ये देखो गाइस, जमा कलेक्ट ही होता रहता है, ये पूरा ले लेता हूँ मैं। बाकी रात भी हो चुकी है एंड मेरे को बनानी है अब शील्ड। और गाइस मुझे एक बो भी बनाना है जिससे कि मेरे को कोई दिक्कत ना हो। और मैं इस शील्ड को देखो इस हाथ में पकड़ लूँगा एंड इस हाथ में एक्स, इस हाथ में सॉर्ड। ओके गाइस तो चलो मुझे एक आई मतलब कि मुझे थ्रेड चाहिए, तो मुझे उसके लिए एक मकड़ी को मारना पड़ेगा, एक नहीं बहुत, दो तीन मकड़ी को। और राइट गाइस तो मुझे मिल चुकी है एंड एक मिल गई। आजा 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 आजा। स्पीड देख रहे हो गाइस शॉर्ट चलाने की बहुत खतरनाक है। एंड यहाँ पे बहुत सारे फूल लगे हुए हैं। डोर क्लोज करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. मैं यहाँ ऊपर आ चुका हूँ, मुझे स्पाइडर, और वो रही स्पाइडर। मेरे पास शायद एक स्ट्रिंग है और दो स्ट्रिंग है, पता नहीं कितने स्ट्रिंग है। अरे ओके तो मेरे पास हो चुके हैं I don't know कितने स्ट्रिंग्स हो चुके हैं, पर अब फटाफट चलते हैं इस जगह से। फटाफट से अंदर चलते हैं। ओके बाय गुड नाइट अब मुझे सोना है एंड सुबह करनी है। Alright guys good morning बो ऑलराइट तो मैंने बो भी बना दिया है। मेरे घर से बाहर रहो। यार ये घर मेरे को अब इतना इनसिक्योर लगता है ना, क्योंकि देखो यार, यहाँ से सब दिखता है बाहर का, अंदर बाहर का सब। तो क्रीपर अगर मुझे देखता है तो यहाँ पे फट जाएगा, जैसे कि सब कुछ चले जाएगा। एंड उससे पहले मुझे बनाने पड़ेंगे एरोज तो चलो एरोज बनाते हैं। और ये देखो भाई, इतनी देर दूर तक कौन फटता है यार? मुझे ना यहाँ पे आयरन गोलम की आर्मी बनानी पड़ेगी, जिनसे इनका आना कम हो जाए और बिल्लियाँ पालनी पड़ेगी बहुत ज़्यादा। ऑलराइट गाइस से मैं फ्लिंट लाया हूँ निकाल निकाल के, बहुत टाइम लग गया इसमें। एंड अब मुझे बनाना है एरो मेरे पास थ्री फेदर्स हैं। देखते हैं कितने पॉसिबल हो पाते हैं। कितने सारे बनते हैं, चार, बारह और चार मेरे पास पता नहीं कहाँ, शायद उस स्केलेटन के थे। तो ओके गाइस तो सिक्सटीन और मुझे अब और फेदर्स लाने पड़ेंगे। ऑलराइट गाइस तो मैंने कुछ मुर्गियों का खून करके, मुर्गे मुर्गी पता नहीं जो भी थे वो, ठीक है, मैंने उनका खून किया तो मुझे चौदह फेदर्स मिले हैं एंड इसको मैं यूज़ कर नहीं, अब मेरे पास थी स्टिक्स की कमी भयंकर, जितनी होगा ही बना दूँगा। सात, आठ, नौ, दस दस में से जितनी निकलेगी सारी सारी रख दूँगा मैं। मेरे पास सिक्सटी फोर एरो हो चुके हैं, सिक्सटी फोर प्लस एट कितने होते हैं, सेवेंटी टू एरोज़। तो मेरे पास हो चुके हैं सेवेंटी टू एरोज़ और टाइम आ गया है इन्हें, इसे, इन्हें यूज़ करने का। एंड ओके, किस पे निशाना लगाऊं, अब ये निशाना छूट नहीं सकता। ओके तो मस्त चल रहा है, अपने तीर वापस भी आ जाते हैं। अबे ऑल राइट गाइस, बजे उसके एकदम अच्छा अच्छा वाला बजा। भाग रहा है, भाग रहा है, भाग रहा है, कहाँ तक भागेगा? भाग गया। आजा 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 आजा, शक्ल दिखा। ये यार, ये छोटे ज़ॉम्बी क्यों पड़ गए मेरे पीछे? बाकी गांव में एक आयरन गोलम है तो वहां पर, अच्छा दो दो आ गए। ओ my God, आजा बेटा आजा। बहुत ही, बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, मारो इसे। चलो अच्छी बात यह है कि अपने गांव में आयरन गोलम्स आ चुके हैं। एंड
तेरा मेरा।
थोड़ी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, बाकी तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। अपने एरोज मैं जमा करके रखता हूँ एंड कहीं और तो नहीं छूटे, बाकी ऊपर होंगे यार। एक गाइस देखो मेरी हालत पीछे पीछे दो ओ my God पीछे पिछवाड़े में दो दो एरो लगे हुए हैं। कोई दिक्कत नहीं। तो गाइस I hope आपने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में guys thanks for watching.
I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold.